Welcome in diploma online class students. आज जो है हम कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का, और जो कि इनवर्स सर्कुलर फंक्शन भी कहलाता है, ठीक है। और कल मैंने एक्सप्लेन किया था आप लोगों को, आपने देखा होगा। तो उससे जो है रिलेटेड जो बोर्ड में क्वेश्चन आए हैं, कुछ क्वेश्चन तो मैंने करा दिए थे, अब कुछ क्वेश्चंस आज देख लेते हैं। आज ये फाइनल चैप्टर का फिनिशिंग हो जाएगा, फिर नेक्स्ट चैप्टर लेकर कल उपस्थित होंगे। तो चलिए हम देखते हैं, इसमें लिखा हुआ सिद्ध कीजिए या सिद्ध करें। क्या सिद्ध करना भी, cos inverse 4/5, cos inverse 4/5 plus tan inverse 2/5, tan inverse 2/5 equal to tan inverse 23/40, tan inverse 23/40। देखिए आप इस क्वेश्चन में आप देखिए cos inverse में है जबकि ये tan inverse में है। आपने कन्वर्जन फार्मूला पढ़ा है, और अगर कन्वर्जन फार्मूला आपको नहीं आता है तो आप इसको उधर ट्रांसपोज करके RHS ही सॉल्व कर लो, ठीक है, और उसके बाद कन्वर्ट कर लो, यानी कि LHS में आ जाएगा। लेकिन हम इसे LHS से ही लेकर चलेंगे और सोल्यूशन आपको दिखाएंगे किस तरह से कन्वर्जन होता है। तो सोल्यूशन में आ जाइए, सोल्यूशन में LHS यह है cos inverse 4/5 plus tan inverse 2/5। आप जानते हो cos inverse को sec inverse में कन्वर्ट किया जा सकता है, तो sec inverse में जब आप कन्वर्ट करोगे तो sec inverse क्या हो जाएगा 1/4/5, जो भी वैल्यू होता है वो अपॉन में चला जाता है, 1 अपॉन में आ जाएगा, ठीक है, प्लस tan inverse 2/5। देखिए कन्वर्जन हम tan में करना चाहेंगे क्योंकि हमारा वैल्यू जो है tan में आ रहा है, तो ये sec inverse जो हो जाएगा वह क्या हो जाएगा 5/4 प्लस tan inverse 2/5। अब अगर इसे tan inverse में कन्वर्ट करना है तो tan inverse में ये क्या होता है, sec को आपको tan में ले जाना है, ठीक है। तो sec को जब आप tan में ले जाओगे तो यहाँ पर sec square minus 1 यह जो है tan के रूप में होता है, ठीक, और उसी से ये कन्वर्जन आप करोगे। तो यह जो है आप कन्वर्जन में इसे सॉल्व किए हो, और ये फार्मूला भी मैं बता दे रहा हूँ कि कन्वर्ट कैसे करेंगे।
ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूला पहले मैं बता दे रहा हूं और उसके बाद आप इसे कन्वर्ट करोगे। तो ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूले में आप ध्यान दो, अगर इसको sec inverse 4/5 या 5/4 है, देख लो किस तरह से कन्वर्ट करोगे। 5/4 इक्वल टू आप थीटा मान लो, ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, 5/4 इक्वल टू sec theta, ये sec theta हो गया, ठीक है। अब हमें tan inverse में इसी को ले जाना है, तो आप ध्यान दो tan theta equal to क्या हो जाएगा, under root sec square theta minus 1 होगा कि नहीं होगा। आप फार्मूला अगर आपको ये नहीं आता है तो ये ध्यान रखो कि किस तरह से इसे निकालते हैं। आप जानते हो tan square theta equal to sec square theta minus 1 होता है, ठीक है, क्योंकि 1 plus tan square theta sec square theta होता है। तो यहाँ tan theta, अब तो आपको समझ में आ जाएगा under root sec square theta minus 1, यानी कि यह sec की वैल्यू क्या है, अंडर रूट 5/4 का होल स्क्वायर माइनस 1। यही चीज हम कह रहे थे कि इसमें कन्वर्ट हो जाएगा और थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, theta equal to tan inverse में हो जाएगा, और ये अंडर रूट 5/4 का होल स्क्वायर यानी 25/16 माइनस 1। आप tan inverse जो है यहाँ पर लाओगे तो tan inverse में ये क्या हो जाएगा, 25 माइनस 16/16, इस तरह से कन्वर्जन किया जाता है। और tan inverse में ये क्या हो जाएगा, 9/16, और 9/16 का मतलब होता है tan inverse में 3/4। अब देखो यहाँ पर यही कन्वर्जन चल रहा है। आपने ट्रिग्नोमेट्री के फार्मूले से बहुत आसानी से ये कन्वर्ट कर लिया कि जो ये थीटा है, और थीटा किसको माने हो आप, सेक इनवर्स 5/4 को, तो सेक इनवर्स 5/4 tan inverse में आपका कन्वर्ट हो जा रहा है, और tan inverse में क्या आ रहा है 3/4। लेकिन हम डायरेक्ट चूंकि नहीं करेंगे, हम तो यहाँ पर पूरा पूरा एक्सप्लेन कर दिया आपको कन्वर्जन कैसे किया जाता है, लेकिन इनवर्स में कन्वर्जन हम दिखाएंगे कि अभी हमने बताया था कि अगर tan inverse में ले जाओगे आप तो अंडर रूट एक्स स्क्वायर यानी कि 5/4 का होल स्क्वायर माइनस 1, यही मैंने कहा था ना। ये कैसे आया आप जरा देख लीजिए, यही चीज है।
5/4 माइनस 1 का होल स्क्वायर, यही चीज आ रहा है। तो ये कन्वर्जन यहाँ डायरेक्टली आप कर सकते हो। आपको पता है कि सेक इनवर्स tan inverse में जब आएगा तो जो ये x है, x का स्क्वायर माइनस 1 अंडर रूट में ले लोगे तो आ जाएगा। ये चीज आपको ध्यान रखना है। और tan inverse 2/5, इसी का सपोर्टिव एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पर दे रखा है कि यह आप देखें कि किस तरह से कन्वर्ट होता है। अब देखिए आपका ये क्या आ जाएगा, tan inverse यहाँ पर 25 minus 25/16 minus 1 plus tan inverse 2/5। अब टोटल tan inverse में चल रहा है, इसलिए मैंने कहा कि LHS में लेकर चलेंगे हम, हमें कन्वर्जन आता है तो कन्वर्जन के थ्रू हम इसको कर लेंगे। तो tan inverse ये क्या हो जाएगा, 25 minus 16 upon 16 plus tan inverse 2/5, 2/5 है ये, ठीक है। तो 2/5 हो जाएगा। तो tan inverse ये जो होगा, tan inverse 25 minus 16 मतलब 9/16 हो जाएगा, plus tan inverse 2/5। Clear. तो यहां तक आपने कर लिया, ये इस चीज तक आ गया। अब 3/4 लिखना है, इसकी आवश्यकता तो है नहीं क्योंकि ये केवल एक्सप्लेनेशन के लिए दिया गया था कि आप समझें किस तरह से कन्वर्जन किया जाता है। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हुए हम एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ पर हो जाएगा tan inverse √9/16 मतलब 3/5 प्लस tan inverse क्या है 2/5, ठीक है। तो ये 3/5 हो गया, ये 2/5 हो गया। अब जो है इसका 3/4 not 5 it's 4, क्योंकि 16 है ना, तो 9/16 यानी कि का स्क्वायर रूट लेंगे तो 3/4 हो जाएगा। अब जो है यहाँ पर आपको क्या करना है, tan inverse 3/4 plus 2/5 upon 1 minus 3/4 into 2/5। तो आप देखें यहाँ पर जो है आप कैलकुलेशन कर रहे हैं, ये ऊपर जो है 3 4 का LCM हो जाएगा 20 और 3 और यानी 4 और 5 का 5 से यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे 15 और 4 से यहाँ 8 और यहाँ पर जो है 1 माइनस ये हो जाएगा 6/20। Now tan inverse ये हो जाएगा ऊपर 23 अपॉन 20 और यहाँ हो जाएगा 20 माइनस 6 यानी कि 14 अपॉन 20। 20 20 से कैंसिल आउट हो जाएगा, tan inverse 23 upon 14 जो कि आपको यहाँ प्रूफ करने को दिया गया है, और ये हो गया RHS और प्रूफ। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है और यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड में दिया गया है, तो आप इसे जरूर सॉल्व करें, रिवाइज करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। Now the question number 2, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बोर्ड में कई बार दिया गया है। तो साइन इनवर्स 4/5 और sine inverse 5/13, sine inverse 4/5 plus sine inverse 5/13 plus sine inverse 16/65, sine inverse 16/65 equal to pi by 2। यह हमें प्रूफ करता है पाई बाई 2। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से यह है और यहाँ पर सिद्ध करना है, ये मैं लिख दे रहा हूं, सिद्ध करें। सोल्यूशन यहाँ पर देखेंगे आप साइन इनवर्स 4/5 और sine inverse 5/13, sine inverse 16/65 ये दिया हुआ है, तो ये इसका LHS ले लीजिए आप, sine inverse 4/5, sine inverse 5/13, sine inverse 16/65 ये है। अब इसमें साइन इनवर्स में आप जो है वैल्यू रखें, साइन इनवर्स इन दोनों को ले लें और एक साथ 4/5 अंडर रूट 1 माइनस 5/13 का whole square sine inverse x plus sine inverse y का फार्मूला है। दो ही को इन्वॉल्व करें, तीसरे को अभी छोड़े रखें, और प्लस यह हो जाएगा 5/13 under root 1 minus 4/5 का whole square plus sine inverse 16/65। ये ध्यान रखेंगे कि ये साइन इनवर्स 16/65 को भी अलग रखेंगे इस कैलकुलेशन से, हमें कैलकुलेशन केवल इसका लेना है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स 4/5 और यहाँ 1 माइनस 25/169, ये 13 का होल स्क्वायर होगा और 5 का होल स्क्वायर 25 प्लस 5/13 और ये क्या हो जाएगा 1 माइनस 16/25 ये हो जाएगा प्लस साइन इनवर्स 16/65। ठीक, अब यहां पर साइन इनवर्स इसे निकालेंगे आप 4/5, यहां पर जब आप घटाएंगे तो 169 माइनस 25 कितना हो जाएगा 144, यहाँ 144/169। आप समझ सकते हैं कि 169 1 में मल्टीप्लाई किया और 25 घटा दिया गया, फिर 25 से मल्टीप्लाई किया और 16 घटा दिया गया, तो 5/13 इंटू ये हो जाएगा 9/25। ठीक, साइन इनवर्स 16/65। अब जरा देखें साइन इनवर्स ये हो जाएगा 4/5 इंटू 12/13, क्या हो जाएगा प्लस ये आ जाएगा 5/13 इंटू 3/5। यहां से 5 से 5 कैंसिल आउट होगा, या तो आप चाहें तो कैंसिल ना करें, जब 65 में ही आ रहा है तो उसको उसी रूप में लिखें और अच्छा रहेगा, क्योंकि एलसीएम नहीं लेना पड़ेगा, बाद में एलसीएम लेना पड़ेगा तो वो अंतर हो जाएगा। साइन इनवर्स, और यहाँ पर लिखेंगे साइन इनवर्स 16/65। आपके कैलकुलेशन पर डिपेंड करता है कि आप क्वेश्चन को कैसे कर पाओगे। ठीक है, तो यहां पर आप देखें ये हो जाएगा 48/65 एंड यहां हो जाएगा 15/65।
plus sine inverse 16 upon 65। Now ये जब दोनों ऐड होंगे तो 10 58 63 ये हो जाएंगे साइन इनवर्स, ये साइन इनवर्स है, साइन इनवर्स 65 और ऊपर 63 जब ऐड होंगे तो 63 upon 65 plus sine inverse 16 upon 65। ठीक, यहां पर अब sine inverse x plus sine inverse y का फार्मूला आप पुनः ले लेते हैं और साइन इनवर्स x यानी कि 63 upon 65 into under root 1 minus 16 का होल स्क्वायर अपॉन 65 का होल स्क्वायर एंड प्लस ये हो जाएगा 16 अपॉन 65, दूसरा वाला आ जाएगा 16 upon 65 under root 1 minus 63 का होल स्क्वायर अपॉन 65 का होल स्क्वायर। ये कैलकुलेशन होगा इसका। अब इसका 65 का होल स्क्वायर आप कर रहे हैं और 16 का 256 होगा ही, साइन इनवर्स ये क्या हो जाएगा 63 अपॉन 65, 63 अपॉन 65, ये 3 है, ध्यान दीजिएगा क्लियर आपको दिखाई देना चाहिए, और इंटू अंडर रूट ये हो जाएगा 1 माइनस 256 यहां पर होगा और 65 का होल स्क्वायर। ठीक है, आप जरा ध्यान दें 65 का होल स्क्वायर क्या होगा, 65 इंटू 65 कर लेंगे, यहीं पर आप निकालें 5 5 जा 25, 5 6 जा 30 एंड 2 32, और यहाँ पर 6 5 जा 30, 6 6 जा 36 और 3 39, ये हो जाएगा 5 2 एंड 2 4, 4 2 2 5 होगा। और 63 अब इंटू 63 का भी निकाल लें आप तो 3 3 जा 9, इसी तरह से निकाल लेंगे और 3 6 जा 18 ये हो जाएगा और 6 3 जा 18 और 6 6 जा 36 और 137। आप देखें 9 6 एंड 8 9 3 3 9 6 9 ये हो जाएगा। आप देखें 9 आ जाएगा, 3 3 जा 9, 3 6 जा 18, 6 3 जा या 18 होगा, 6 6 जा 36 और प्लस 137 जो कि ये 8 आएगा, इनका अगर ये जुटेगा तो ये आ जाएगा, यानी 39 69 ये होगा। तो आराम से आप यहाँ पर लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे आप 442 25 और प्लस ये 16 65, 16 अपॉन 65, यहाँ पर क्या हो जाएगा 1 माइनस ये टोटल यानी कि 39 और 69 अपॉन 442 5, ठीक, यह इसका 65 का होल स्क्वायर हो जाएगा। आपने देखा यहाँ 65 का होल है, 63 का होल स्क्वायर है, ये पूरा लिख लेंगे हम। तो यहाँ पर जो हो जाएगा साइन इनवर्स 63 अपॉन 65 इंटू ये अंडर रूट में 442 माइनस 256 लिखोगे ना तो 39 69 ये आ जाएगा अपॉन 4225 यहाँ होगा, प्लस 16 अपॉन 65। जब इसमें से इसको घटाओगे, क्योंकि 4225 माइनस 3969 आप घटाओगे तो अंडर रूट में आ जाएगा 256 अपॉन 4225, आप घटा के देख लेना और यही आएगा। और फिर साइन इनवर्स ये क्या हो जाएगा 63 65 और इसका भी रूट हो जाएगा 63 65 प्लस यहाँ पर आ जाएगा 16 16 65 प्लस इंटू 16, इसका ऊपर का जो है रूट होगा 16 और ये नीचे 65। अब देखिए 65 इंटू 65 आप मल्टीप्लाई किए हो, एक ही बार आपने मल्टीप्लिकेशन यहाँ कर लिया, आपको क्लियर हो गया कि उसका वैल्यू कितना आएगा, तो आराम से लिख सकते हो 39 69, यह इनका 63 इंटू 63 होगा अपॉन 65 65 42 25 ये हो जाएगा, प्लस ये 256 और 42 42 25। ठीक है, कैलकुलेशन आपको ध्यान से करना है क्योंकि यह है कैलकुलेशन और मेन यहाँ पर दो को लेकर चलना, फिर जो रिजल्ट आएगा उसमें उन दो को लेकर चलना, यह इसका इंपॉर्टेंट थीम है, इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, साइन इनवर्स जब आप ऐड करेंगे 42 25, ये 3969 प्लस 256 आप ऐड करके देखें, इसी से सब्ट्रैक्ट कर रहे थे ना, आप ऐड करके देखें तो वही आएगा 9 6 15 और 5 6 11 1 12 और 9 3, क्योंकि 1 यहाँ आ गया तो 3 हो गया, 9 3 12 एंड 3 1 4, 442 अपॉन 42 25, यही है 42 25, ये 1 टाइम्स कट जाएगा और आएगा साइन इनवर्स 1। और साइन इनवर्स 1 की वैल्यू क्या होती है, साइन इनवर्स 1 में साइन पाई बाई 2 होता है, पाई बाई 2, यानी कि sine inverse sine self adjustment method से ये हो गया पाई बाई 2 और यही RHS है। तो आप सोच सकते हो कि ये क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, तो ये पूरा पूरा जो है क्वेश्चंस आप देखें, इधर कैलकुलेशन का पार्ट मैंने किया 65 इंटू 65, आपको जिस तरह यानी कि जिसे कि क्लियर हो जाए कि ये नंबर आ कहाँ से रहे हैं, और 63 इंटू 63। ठीक, ये ट्रिपलेट पाइथागोरियन ट्रिपलेट भी कहलाता है, 63, 65 और 16। ठीक है, 16, 63, 65 यह पाइथागोरियन ट्रिपलेट भी होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये क्वेश्चन बहुत ही इजी है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये थोड़ा सा आपके कैलकुलेशन पार्ट ऑफ व्यू से ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन था, और इससे पहले वाला भी कन्वर्जन था, उसमें चूंकि वो स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन था। अब जो है यहाँ पर क्वेश्चन जो होंगे वो थोड़ा इजी होंगे और आप उसको आसानी से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 यहाँ लिखा हुआ सिद्ध करें tan inverse 1, tan inverse 1/2, tan inverse 1/3, tan inverse 1, tan inverse 2, 1/2 and tan inverse 1/3 equal to pi by 2। यह जो है यहाँ पर है, इसको प्रूफ करना है। तो सोल्यूशन देखिए, ये काफी इजी क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन दे दिए जाते हैं और कभी कभी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम इसे कैसे करें जब तीनों का एक साथ दिया है। तो तीनों एक साथ लेकर ना चलें आप, तीन का फार्मूला होता है ट्रिग्नोमेट्री में, लेकिन उस फार्मूले से लेकर ना चलें क्योंकि वो थोड़ा हार्ड हो जाएगा। यहाँ पर tan inverse 1 की वैल्यू आप जानते हो 45 एंगल होता है, यानी कि पाई बाई 4 होता है, तो आप आराम से कर सकते हो। इन्हीं दोनों का आपको कैलकुलेशन करना होगा तो ये इजी हो जाएगा। तो LHS देखें, tan inverse 1 plus tan inverse 1/2 plus tan inverse 1/3, ये होगा tan inverse 1 मतलब क्या हो गया, tan 1 pi by 4 के लिए होता है, ये आप लिख लीजिए। इन दोनों में tan inverse x plus tan inverse y का फार्मूला लगा लीजिए, तो tan inverse क्या हो जाएगा, 1/2 x 1/3, यानी कि y की जगह पर 1/3 और x के जगह पर 1/2, 1 माइनस एक्स वाई होता है यानी कि 1/2 इंटू 1/3। ठीक है, ये आपका एडजस्टमेंट मेथड से हो जाएगा पाई बाई 4, क्योंकि tan inverse tan खत्म हो जाएगा और यह tan inverse ये हो जाएगा ऊपर 6 यानी कि 3 + 2 और यहाँ पर 1 माइनस 1/6। क्लियर। यहाँ पर पाई बाई 4 हो जाएगा प्लस tan inverse 5/6 और 6 माइनस 1 यानी कि 5/6, 6 से 6 और 5 से 5 कट गया और pi by 4 tan inverse 1, tan inverse 1 की वैल्यू क्या होगी, ये पाई बाई 4 हो गया प्लस tan inverse 1 यानी कि tan pi by 4, इसमें भी वही होगा, और tan inverse tan pi by 4 यानी कि वैल्यू 4 पाई बाई 4 हो जाएगी, pi by 4 plus pi by 4 यानी कि 4 यहाँ पर हो जाएगा, पाई प्लस पाई यानी कि पाई प्लस पाई यानी 2 पाई पाई 4, 2 से 4 को काट दीजिए, क्या हो जाएगा पाई बाई 2, और यही क्या है RHS, यही प्रूफ करना था तो ये RHS हो गया प्रूफ्ड। ठीक, तो ये कई बार क्वेश्चन दिया हुआ है, आप इसे अच्छे से सॉल्व करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये जो है tan inverse यहाँ पर दिया हुआ, यानी कि यह sine inverse x, question number है 4, यदि sine inverse x plus sine inverse y, ये आप जानते हो ये होता भी है, यदि sine inverse x plus sine inverse y equal to pi by 2 है तो सिद्ध करें, इसके आने की संभावना अधिक से अधिक है, इसे ध्यान रखिएगा। X under root 1 minus y square plus y under root 1 minus x square equal to 1। ठीक है, ये प्रूफ करना है। ठीक है, तो सोल्यूशन देखिए क्या होगा।
साइन इनवर्स सिंस ये दिया गया है, ऐसे लिख लेंगे sine inverse x plus sine inverse y equal to pi by 2। ये आपका फार्मूला भी है, ये दिया भी गया है यहाँ। तो sine inverse x plus sine inverse y क्या हो जाएगा, sine inverse x under root 1 minus y square plus y और under root 1 minus x square. ये by formula sine inverse x plus sine inverse y का है और ये है पाई बाई 2 के बराबर है। ठीक है, ये फार्मूला वही मैंने कहा कि ये फार्मूले में दिया गया है, इनके फार्मूला ही है ये। ठीक, बस साइन इनवर्स एक्स को उधर ले जाइए यानी साइन इनवर्स को उधर ले जाइए तो साइन हो जाएगा x under root 1 minus y square plus y under root 1 minus x square equal to sine pi by 2। Therefore x under root 1 minus y square plus y under root 1 minus x square sine pi by 2 यानी कि साइन 90 डिग्री, और साइन 90 डिग्री की वैल्यू आप जानते हो 1 होता है, अतः ये 1 हो गया और यहाँ रूट। देखिए ये तीन लाइन में क्वेश्चन खत्म हो गया। पहले आपने लिखा, फिर फार्मूला लिखा और साइन इनवर्स को उधर भेजा, साइन में हो गया और यह फिनिश। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन भी आप में आएंगे। एक दिया हुआ है जो उसे आपको देख रहे हैं, साइन के फार्मूले पर है, sine x plus y plus z वाला फार्मूला है इसमें। ठीक है, तो उस फार्मूले पर दिया गया है, आप उसे सॉल्व करें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को भी हम देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा आज का। इसके क्वेश्चन कुछ एक दो छोड़कर सब इजी क्वेश्चन है, आप और सब फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, आप लगा सकते हैं। यदि tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z, यहाँ पर दिया हुआ क्वेश्चन नंबर 5, यदि tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z equal to pi by 2, tan inverse z equal to pi by 2, तो सिद्ध करें।
सिद्ध करें। क्या होगा भाई, सिद्ध क्या करना है आपको, एक्स वाई जेड यानी कि y z plus z x plus x y, y z plus z x, यही लिख लीजिए, y z plus z x plus x y equal to 1। ये आपको प्रूफ करना है, ये आपको सिद्ध करना है। ठीक, यही सिद्ध करना है। तो कैसे सिद्ध करेंगे, हम सोल्यूशन लेते हैं। देखिए इनको LHS RHS से नहीं लेके चलते हैं, जैसा पिछला क्वेश्चन में जस्ट अभी मैंने करवाया है, ये पूरा पूरा फार्मूला बेस्ड होता है, इसी को लेके चलते हैं जहां फार्मूला बेस्ड दिखाई दे। X tan inverse x, tan inverse y और tan inverse z, ये पाई बाई 2 हो जाएगा। यानी कि tan inverse x plus y plus z formula हम लिखवाए हैं, आप देख लीजिएगा पहले दिन ही हम लिखवाए थे इसका formula, x plus y plus z minus x y z upon 1 minus x y minus y z minus z x equal to pi by 2, ये हो जाएगा। यह tan inverse का फार्मूला है, tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z का। तो आप जो है tan inverse को उधर ले जाए, जस्ट जैसे पिछला क्वेश्चन आपने किया है, और x y z upon 1 minus x y minus y z minus z x equal to tan pi by 2। Tan pi by 2 की वैल्यू आप जानते हो इंफिनिटी होती है, इंफिनिटी का मतलब 1 अपॉन 0। तो आप लिखेंगे x plus y plus z minus x y z upon 1 minus x y minus y z minus z x, यह वैल्यू होगी इंफिनिटी। इंफिनिटी का मतलब 1 अपॉन 0, आप डायरेक्ट यहाँ 1 अपॉन 0 ले लो। तो देखो ऊपर क्या है, 1 है, यानी कि ये वैल्यू तो 1 के बराबर होगी, लेकिन ये वैल्यू क्या होगी, 0 के बराबर होगी, तभी तो इंफिनिटी होगा। तो आप लिख सकते हैं therefore 1 minus x y minus y z minus z x equal to 0, क्योंकि इस स्थिति में डिनोमिनेटर आपका 0 होगा तभी इंफिनिटी आएगा, और डिनोमिनेटर में क्या है, 1 minus x y minus y z minus z x. अब आप जो है इनको उधर ले जाओ तो 1 equal to x y plus y z plus z x, ये तो प्रूफ हो गया, लेकिन आप चाहो तो इसको लिख सकते हो y z, therefore y z plus z x plus x y equal to 1, क्योंकि 1 तो उधर है ही है, और इसमें इधर उधर लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये कम्यूटेटिव लॉ और एसोसिएटिव लॉ दोनों फॉलो करते हैं, तो आप इस तरह से लिख सकते हो।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका और लास्ट क्वेश्चन है आज का। I hope ये समझ में आ गया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस बार जो है जो इससे पहले और इसको बताए हैं उसका इंपॉर्टेंस काफी अधिक है। इस तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं। Now the next question is, निम्न समीकरणों को हल करें, यह समीकरण को हल करना है। क्वेश्चन नंबर 6, समीकरण को हल करें। इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं तो आप ध्यान रखिएगा। ये समीकरण दिया हुआ क्या, tan inverse 1/2 tan inverse 1/2 minus tan inverse 1/7 cot inverse it is x, यानी कि समीकरण को हल करने का मतलब कि x की वैल्यू आपकी निकलनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए हम सॉल्व करते हैं और फिर इस x की वैल्यू लेकर आते हैं। तो सॉल्यूशन इसमें LHS RHS दोनों लेते हैं क्योंकि ये प्रूफ वाला तो है नहीं, आपको डायरेक्ट LHS RHS दोनों लेना पड़ेगा क्योंकि ये सॉल्यूशन है और x की वैल्यू आपको निकालनी है। कभी कभी बच्चे इसमें भी LHS RHS ले लेते हैं कंफ्यूजन की वजह से, तो ये प्रूफ करने को नहीं, ये सॉल्व करने को दिया गया है, इसीलिए मैं इस तरह का क्वेश्चन लगा रहा हूं। अगर दे दे तो आप सॉल्व कर सकें। ठीक है, यहाँ आप देखें tan inverse क्या हो जाएगा, 1/2 माइनस 1/7 अपॉन 1 प्लस, क्योंकि tan inverse x minus tan inverse y जो होगा tan inverse x minus y upon 1 plus 1/2 into 1/7 यानी कि x into y, और यह है cot inverse x। देखिए आप यहाँ tan है वहाँ cot है, अगर tan में जो वैल्यू आएगी उसको रिवर्स कर देंगे वो cot बन जाएगा, बस वहां से वो वैल्यू x का कंपेयर हो जाएगा। तो let us find out this question, यानी कि this portion, कि इसका कैलकुलेशन प्रॉपरली आप कर सकें। tan inverse क्या हो जाएगा, 7 माइनस 2 अपॉन 14। कैसे, 2 और 7 का LCM 14 होगा और 7 यहाँ मल्टीप्लाई 2 यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर यहाँ पर होगा 1 प्लस 1 अपॉन 14 equal to cot inverse x। यहाँ पर 5 आ जाएगा ऊपर, tan inverse 5 upon 14 और नीचे आ जाएगा 14 1 या 14 प्लस 1 15 अपॉन 14। देखिए 14 दोनों के डिनोमिनेटर में है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी 14 से 14 कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आ जाएगा tan inverse 5/15 equal to cot inverse x। तो tan inverse यानी कि 5/14, 5 है ये ध्यान रखिएगा, 5 और ये 15, तो 5 1 जा 5 3 जा, यानी कि ये tan inverse 1/3 हो गया और ये cot inverse x। आपने रेसिप्रोकल जो है फार्मूला पढ़ा होगा जो कल मैंने लिखवाया था, यानी कि इससे पहले लेक्चर में लिखवाया था रेसिप्रोकल फार्मूला। तो वो अगर tan inverse का रेसिप्रोकल है तो क्या बन जाएगा, cot inverse बन जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, cot inverse 3 equal to cot inverse x। आप देख रहे हो 3 की जगह x है, यानी कि x की जगह 3 है, x equal to क्या हो जाएगा 3, और यही इसका सोल्यूशन हो गया। तो इस तरह से यह बहुत आसानी से आप निकाल सकते हो। आपको इसमें जितने तरह के क्वेश्चन दिए गए हैं सब सॉल्व कराए गए हैं, और इसके साथ साथ जो बोर्ड में रिसेंटली जो है 10 इयर्स में रिवाइज हुए हैं और खासकर 5 इयर्स में उनको सॉल्व करा दिया गया है। नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे कल, और वह जो है आपका अवकलन होगा, और जिसमें सबसे पहले फलन हम पढ़ाएंगे यानी फंक्शन, उसके बाद पढ़ाएंगे लिमिट, फिर कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी एक ही साथ हो जाएगा, और फिर डिफरेंशिएशन, जो कि आप समझ लीजिए कि एक लास्ट जो है यूनिट पर आ गए हो, और इससे आपको अधिक से अधिक क्वेश्चन भी प्राप्त होंगे। जो अभी तक पढ़े हो उसमें से भी बहुत अधिक क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ठीक है, तो आप जरा ध्यान दीजिए कि आगे जो यानी कि एक हफ्ता या 10 दिन चलेगा वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है आपके लिए, तो आप इसको देखते रहें और लेक्चर मिस न करें। लेकिन इससे इम्पोर्टेंट ये भी है कि जो भी आप पढ़ रहे हैं उसका आपको रिवीजन करना होगा, क्योंकि एक दो बार लगाने से यह क्वेश्चन इतने इजीली सॉल्व नहीं हो जाएंगे। ठीक है, तो आप जो है बार बार लगाएं, जितना आप अभ्यास करेंगे उतने अच्छे नंबर आपको प्राप्त होंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर पर। धन्यवाद।